भारत छोड़ो आंदोलन। भारत छोड़ो और उसके बाद। द्वितीय विश्व युद्ध के मध्य में Mahatma Gandhi ने अंग्रेज़ों के खिलाफ आंदोलन का एक नया चरण शुरू करने का फैसला किया, जिसे भारत छोड़ो आंदोलन कहा जाता था। सबसे पहले अंग्रेज़ों ने बर्बर दमन का रास्ता अपनाया। 1943 के अंत तक नब्बे हज़ार से ज़्यादा लोगों को गिरफ़्तार कर लिया गया था और पुलिस गोलीबारी में लगभग एक हज़ार की मौत हो गई थी। स्वतंत्रता और विभाजन की ओर। 1940 में मुस्लिम लीग ने देश के पश्चिमोत्तर और पूर्वी क्षेत्रों में मुस्लिमों के लिए स्वतंत्र राज्य की मांग की। 1937 के प्रांतीय चुनावों से लीग को विश्वास हो गया कि मुसलमान अल्पसंख्यक थे और किसी भी लोकतांत्रिक ढांचे में उन्हें गौण भूमिका ही निभानी होगी। 1937 में संयुक्त प्रांतों में संयुक्त कांग्रेस लीग सरकार बनाने की लीग की मांग कांग्रेस द्वारा अस्वीकार करने से भी लीग नाराज़ हो गई। 1945 में युद्ध खत्म होने के बाद भारत की स्वतंत्रता के लिए कांग्रेस, लीग और अंग्रेज़ों के बीच वार्ता शुरू हुई। वार्ता विफल रही क्योंकि लीग ने पाकिस्तान की मांग का प्रस्ताव रखा था। British कैबिनेट ने मार्च 1946 में इस मांग की जाँच के लिए दिल्ली में एक तीन सदस्यीय मिशन भेजा। 16 अगस्त 1946 को लीग द्वारा प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस घोषित किया गया था। 3 जून 1947 को विभाजन योजना की घोषणा की गई और पाकिस्तान अस्तित्व में आया। British शासन ने हमारे देश की स्वतंत्रता का आनंद विभाजन की पीड़ा और हिंसा के साथ हमारे सामने आया।